हमारी संस्कृति में महिलाओं को पूजनीय बताया गया है। माना जाता है कि जो भी व्यक्ति महिलाओं की इज्जत करता है, उसके ऊपर सदैव ही ईश्वर की कृपा दृष्टि बनी रहती है। अगर इतिहास के पन्नों को उठाकर देखा जाए तो कई ऐसी महिलाएं हैं जो पतिव्रता धर्म का पालन करती थी, लेकिन हिंदू धर्म ग्रंथों में ऐसी पांच कन्याओं का उल्लेख किया गया है जिसका विवाह तो हुआ लेकिन उन्हें कन्या की ही उपाधि दी गई। इतना ही नहीं, विवाह में केवल एक औरत और एक आदमी का मिलन होता है, पर इन पांच कन्याओं का संबंध अन्य पुरुषों के साथ भी बना, पर फिर भी इन्हें कन्या ही माना गया। आखिर इसके पीछे क्या बड़ी वजह है? आपने इन पांच कन्याओं के नाम तो ज़रूर सुने होंगे, लेकिन ज़रूर ही आप भी इस रहस्य से अनजान होंगे। बता दें आपको, इन पांच कन्याओं में से तीन कन्याओं का संबंध त्रेता युग से व दो का संबंध द्वापर युग से है। इन पांच कन्याओं के नाम इस प्रकार से हैं: अहिल्या, कुंती, मंदोदरी, द्रौपदी, तारा। इतना ही नहीं, हमारे शास्त्र तो ये भी कहते हैं कि अगर इन कन्याओं के नाम का जाप रोज किया जाए तो आपके सभी पाप नाश हो जाते हैं। ये पांच स्त्रियां दिव्य थी। इन पांचों को अक्षत कुमारी माना गया है। प्रातःकाल हिंदू पत्नियों को पंचकन्या का स्मरण कर प्रार्थना करना चाहिए, जिससे पापों का नाश होता है। इस बारे में ये श्लोक प्रसिद्ध है, जो इस समय आपकी स्क्रीन पर दिखाए जा रहे हैं। इस श्लोक का अर्थ है अहिल्या, द्रौपदी, कुंती, तारा और मंदोदरी। इनका प्रतिदिन स्मरण करना चाहिए। पंचकन्या महापापों का नाश करने वाली है। आइए अब हम आपको इन पांच कन्याओं के बारे में विस्तार से बताते हैं। जो पहली है वो है अहिल्या। अहिल्या को पंचकन्या अर्थात पांच कुमारियों में प्रमुख स्थान पर रखा गया है। अहिल्या ब्रह्मा की मानस पुत्री थी। अहिल्या विश्व की सबसे सुंदर स्त्री थी। अहिल्या का अर्थ होता है ऐसी भूमि जिसे जोता ना गया हो। एक बार ब्रह्मा जी ने एक अत्यंत सुंदर स्वरूपवती कन्या का निर्माण किया और उस कन्या का नाम अहिल्या रखा। अहिल्या के पालन पोषण के लिए ब्रह्मा जी ने उस कन्या को गौतम ऋषि को दे दिया। जब यह कन्या एक युवती बन गई तो गौतम ऋषि उस कन्या को लेकर ब्रह्मा जी के पास पहुंचे। जब देवताओं ने उस रूपवती अहिल्या नामक कन्या को देखा तो वह अहिल्या पर मोहित हो गए और अहिल्या को अपनी पत्नी के रूप में प्राप्त करना चाहा। ब्रह्मा जी ने उन सब के मन की मंशा को जान लिया और सभी देवताओं के सामने एक शर्त रखी कि जो सबसे पहले त्रिलोक का भ्रमण करके वापस आएगा, उसका विवाह अहिल्या से हो जाएगा। जब देवता त्रिलोक की परिक्रमा के लिए चले गए और वहीं गौतम ऋषि ने कामधेनु गाय की प्रदक्षिणा की, जो कि उस समय अर्धप्रसूता थी। गौतम ऋषि ने कामधेनु गाय की दो प्रदक्षिणाएं की और जिस वक्त गौतम ऋषि ये प्रदक्षिणा कर रहे थे, तब कामधेनु गाय ने एक बछड़े को जन्म दिया। वेदानुसार इस अवस्था में गाय की परिक्रमा करी जाए तो वह त्रिलोक परिक्रमा के समान मानी गई है। इसी तरह अहिल्या का विवाह अत्रि ऋषि के पुत्र गौतम के साथ संपन्न हुआ, परंतु इंद्र अहिल्या पर मोहित हो चुका था। एक दिन जब गौतम ऋषि आश्रम के बाहर गए, तब इंद्र उनकी अनुपस्थिति में गौतम ऋषि का वेश बनाकर अहिल्या के पास आ गया और अहिल्या के समीप आने की और प्रणय करने की इच्छा जाहिर करी। अहिल्या इंद्र को नहीं पहचान सकी और ऋषि गौतम को जानकर अहिल्या ने इंद्र को प्रणय संबंध बनाने की स्वीकृति दे दी। अहिल्या से मिलन के बाद जब इंद्र अपने लोक लौट रहा था, तब अपने आश्रम वापस आते हुए गौतम ऋषि की दृष्टि इंद्र पर पड़ गई और इंद्र को अपने वेश में देखकर गौतम ऋषि क्रोधित हो गए और वह अहिल्या के साथ हुए छल को समझ गए। उन्होंने इंद्र को नपुंसक होने का श्राप दे दिया और क्रोध में उन्होंने अपनी पत्नी अहिल्या को भी श्राप दे दिया और कहा, हे दुराचारणी, तू हजारों वर्षों तक हवा पीकर कष्ट उठाए और यहाँ राख में पाषाण बनी पड़ी रहे। जब राम इस वन में प्रवेश करेंगे तब तेरा उद्धार होगा। जब अहिल्या की दृष्टि राम पर पड़ी तो उनके पवित्र दर्शन पाकर पाषाण बनी अहिल्या एक सुंदर नारी के रूप में परिवर्तित हो गई। अहिल्या अपने पति गौतम ऋषि के पास वापस लौट गई। कुंती। कुंती पंचकन्या में से एक है। कुंती का एक नाम पृथा भी था। कुंती महाभारत में वर्णित हस्तिनापुर के नरेश महाराज पांडु की पत्नी थी और युधिष्ठिर, भीम, अर्जुन के माता के रूप में जानी जाती है। कुंती वासुदेव की बहन और भगवान श्री कृष्ण की बुआ थी। महाराज कुंती भोज ने कुंती को गोद ले लिया। जब कुंती अविवाहित थी तब उनकी सेवा से प्रसन्न होकर महर्षि दुर्वासा ने उन्हें वरदान में एक मंत्र दे दिया था। कुंती किसी भी देवता का आवाहन कर सकती है और इन देवताओं से उन्हें संतान प्राप्त हो सकती है, परंतु कुंती ने विवाह से पहले ही इस मंत्र की परीक्षा के लिए सूर्य देवता का आवाहन किया, जिससे उन्हें कर्ण के रूप में एक पुत्र की प्राप्ति हुई, जिसे कुंती ने अविवाहित होने के कारण समाज लोक लाज के डर से पानी में बहा दिया।
कुंती का पांडु से विवाह हुआ। पांडु को श्राप था कि वह जब किसी महिला के साथ संबंध स्थापित करेंगे उस दौरान उसकी मौत हो जाएगी। तब कुंती ने दुर्वासा ऋषि द्वारा प्राप्त मंत्र की सहायता से धर्मराज, वायु एवं इंद्र देवता का आवाहन किया, जिससे युधिष्ठिर धर्मराज और कुंती के पुत्र थे। भीम वायु और कुंती के पुत्र थे। अर्जुन तीसरे पुत्र थे जो देवता के राजा इंद्र और कुंती के पुत्र थे। मंदोदरी। मंदोदरी पंचकन्याओं में से एक है, जिन्हें चीर कुमारी कहा गया है। मंदोदरी मयदानव और हेमा नामक अप्सरा की पुत्री थी। मंदोदरी का विवाह लंकापति रावण के साथ हुआ था। मंदोदरी का सुंदर पर मुग्ध होकर रावण ने उससे विवाह किया था। मंदोदरी रावण को सदा अच्छी सलाह देती थी और हर बुरा काम करने से रोकती थी। कहा जाता है कि अपने पति के मनोरंजनार्थ मंदोदरी ने शतरंज के खेल का प्रारंभ किया था। मंदोदरी हमेशा सत्य के मार्ग पर चली। मंदोदरी रावण द्वारा किए गए बुरे कार्यों के बारे में जानती थी। वह हमेशा रावण को बुराई के मार्ग को छोड़ सही रास्ते पर चलने के लिए कहती थी, परंतु रावण को अपने बल पर बहुत अहंकार था, जिस कारण रावण ने कभी मंदोदरी की बात नहीं सुनी। भगवान राम द्वारा कि रावण की मृत्यु के पश्चात भगवान राम के कहने पर विभीषण ने मंदोदरी से विवाह किया था। द्रौपदी। द्रौपदी पंचाल नरेश द्रुपद की पुत्री है। द्रौपदी पंचकन्या में से एक है। यह चीर कुमारी है। द्रौपदी का जन्म यज्ञ कुंड से हुआ, इसलिए इन्हें यज्ञसेनी भी कहा जाता है। द्रौपदी के स्वयंवर में अनेक देश के राजा महाराजा राजकुमार पधारे, जिसमें जरासंध, शल्य, शिशुपाल, दुर्योधन, दुशासन आदि कौरव भी शामिल थे। द्रौपदी के स्वयंवर के लिए शर्त रखी गई थी। वह शर्त यह थी कि जो भी ऊपर घूमती हुई मछली की आंख पर उसके प्रतिबिंब को नीचे तेल पात्र में देखकर निशाना लगाएगा, द्रौपदी उसके गले में जयमाला पहनाएगी। परंतु सब असफल रहे। परंतु वहां ब्राह्मण के वेश में उपस्थित अर्जुन ने तेल पात्र में प्रतिबिंब को देखते हुए एक ही बार में मछली की आंख को अपने तीर से बेध दिया। स्वयंवर के शर्त के अनुसार द्रौपदी ने अर्जुन के गले में वरमाला डाली। पांडव द्रौपदी को अपने साथ लेकर कुटिया में पहुंचे और अपनी माता कुंती से कहा, देखो हम भिक्षा में आज क्या लेकर आए हैं। यह सुनकर कुंती भीतर से ही बोली, भिक्षा में जो भी लाए हो उसे आपस में बांट लो और उसका उपभोग करो। बाद में जब कुंती को यह ज्ञात हुआ कि यह भिक्षा उनकी वधू के रूप में है, तो उन्हें अत्यंत पश्चाताप हुआ। परंतु माता के वचनों को निभाने के लिए पांच पांडवों को द्रौपदी ने पति के रूप में स्वीकार किया। द्रौपदी को वेद व्यास से यह वरदान प्राप्त था कि पांच भाइयों की पत्नी होने के पश्चात भी वह कुंवारी ही रहेगी, उनका कौमार्य बना रहेगा। द्रौपदी को पांचों पांडवों से एक एक पुत्र की प्राप्ति हुई। द्रौपदी को माँ काली और लक्ष्मी का अवतार भी कहा जाता है। अब हम बात करेंगे तारा। तारा को पंचकन्या में से एक माना गया है। तारा किष्किंधा वानर राज वाली की पत्नी थी, जो अपनी बुद्धिमत्ता, साहस और पति के प्रति कर्मनिष्ठा के लिए प्रसिद्ध है। समुद्र मंथन के दौरान चौदह मणियां निकली। इन चौदह मणियों में से एक मणि तारा थी। तारा अत्यंत ही खूबसूरत थी। समुद्र मंथन में वाली की और सुषेण दोनों मदद कर रहे थे। जब उन्होंने तारा को देखा तो वह उस पर मोहित हो गए और दोनों ही उससे विवाह करने की होड़ में लग गए। वाली और सुषेण दोनों ही तारा से विवाह कौन करेगा, इस बात का फैसला करने के लिए भगवान विष्णु के पास पहुंचे और उन्हें अपनी अपनी बात कही। तब भगवान विष्णु ने देखा कि तारा के दाहिनी तरफ सुषेण और बाएं तरफ वाली खड़े हुए थे। यह देखकर विष्णु ने फैसला सुनाया कि विवाह के समय कन्या के दाहिने तरफ उसका होने वाला पति तथा बाईं तरफ कन्यादान करने वाला पिता होता है। अंत वाली तारा के पति तथा सुषेण उनका पिता है। असुरों के साथ युद्ध के दौरान वाली के मृत्यु हो गई, यह अफवाह फैल गई। वाली को मृत जान सुग्रीव ने वाली की पत्नी तारा के साथ विवाह कर खुद को किष्किंधा का राजा घोषित कर दिया। लेकिन जब वाली वापस आया तो उसने सुग्रीव से राज्य और अपनी पत्नी को हासिल करने के लिए आक्रमण कर सुग्रीव को अपने राज्य से बाहर निकाल दिया और सुग्रीव को पत्नी रूमा को अपने पास ही रखा। सुग्रीव ने राम का साथ प्राप्त करके वह स्वयं राम बाली को वध करने इस अवशासन पर सुग्रीव ने वाली को युद्ध के लिए ललकारा। दोनों ने भाइयों के युद्ध प्रारंभ हो गया, परंतु दोनों भाइयों की मुख तथा देह रचना समान थी, जिस कारण राम असमंजस में पड़ गए और राम ने वाली का वध नहीं किया। सुग्रीव परासर होकर वापस राम के पास आ गए। राम ने इस बार लक्ष्मण से सुग्रीव के गले में माला पहनाने को कहा, जिससे वह द्वंद्व के दौरान सुग्रीव को पहचानने में गलती ना करें। सुग्रीव से वाली को पुनः ललकारने को कहा। सुग्रीव ने किष्किंधा जाकर वाली को फिर से द्वंद्व के लिए ललकारा। तारा को इस बात का बोध था कि सुग्रीव को राम का साथ प्राप्त है, जिस कारण सुग्रीव ने वाली के दोबारा द्वंद्व करने के लिए साहस जुटाया है। तारा ने वाली को सावधान किया कि वह सुग्रीव को किष्किंधा का राजकुमार घोषित कर संधि कर ले, परंतु वाली ने क्रोध में तारा की एक ना सुनी और सुग्रीव से युद्ध करने चला गया। राम ने वाली पर तीर चलाया। वाली के आहत होने का समाचार सुनकर तारा अपने पुत्र अंगद के साथ रणभूमि की तरफ भागी। रास्ते में तारा को रण से भागते हुए वानर मिले। उन्होंने उसे सलाह दी कि अंगद को वापस किष्किंधा जाकर अंगद का राज्याभिषेक कर दे, परंतु तारा ने ऐसा नहीं किया और मरणासन वाली पर विलाप करने लगी। तारा मरते हुए वाली को अंग लगाती है। तारा वाली की चिता में सती नहीं हुई। उसका अभिप्राय यह है कि तारा को राजनीति तथा कूटनीति का अच्छा ज्ञान था और इसलिए तारा ने अंगद का राज्याभिषेक ना कर सुग्रीव को ही राजा मनोनीत किया। अंगद पर कोई आंच ना आने पाए, इस कारण तारा ने सुग्रीव को अपना पति स्वीकार कर लिया। तो यह थी वो पांच कन्याएं जिसके बारे में आज हमने आपको बताया।